हालो फेंज वेलकम तो इस वीडियो क्लास में मैं डिसकस करूंगा SSC Steno Exam 2016 का एक पेपर इसको हम सॉल्ब करेंगे और इस वीडियो क्लास में मैंने 20 कोश्चन्स लिए हैं और यह सभी कोश्चन्स SSC के सभी एक्जैम्स के लिए English section के लिए काफी important रहेंगे चाहे वो CGL हो, CPO हो, Steno हो, CHSL हो या MTS हो इन सभी एक्जैम्स के लिए यह questions काफी important रहेंगे तो चलिए देखते हैं इन questions को और discuss करते हैं इन questions को देखे, question number one है ये और opposite word आपको बताना है जिनको हम endonyms भी बोलते है, authentic authentic का क्या मतलब है, authentic का मतलब यो सही है, जो असली है ठीक है, और जो सही और असली नहीं है उसको हम भूलेंगे fictitious, fictitious मतलब होता है जो fiction पर based है और fiction होता है कोई भी कोई भी ऐसी चीज, कालपनिक या जूटी जो सही नहीं है authentic का मतलब जो सही है fictitious मतलब जो सही नहीं है authentic मतलब real fictitious मतलब जो real नहीं है तो किसी भी दरीके से आप इसको देख सकते हैं और daring का मतलब होता है साहसी, courageous enticing का मतलब होता है जो आपको tempt कर रहा है, जो आपको ललचा रहा है उसको हम बोलते हैं enticing और legitimate पतलब जो legal है जो कानूनी है जो सही है तो fictitious यहाँ पर इसका opposite होगा authentic का और इसका अधी synonym देखा जाए तो इसका synonym हो सकता है real या genuine इस तरह के words जो है वो इसके synonym हो सकते हैं ठीक है एक यह देखते हैं second word है choose और इसका आपको बताना है opposite word तो किसी चीज को जब आप choose नहीं करते हैं तो उसका जो meaning होगा वो होगा इसका entonim choose करना मतलब select करना और जब आप choose नहीं करते हैं तो आप उसको reject कर देते हैं तो इसका entonim होगा reject ठीक है want का मतलब चाहना dislike का मतलब किसी चीज को ना पसंद करना desire का मतलब होता है एक्षा तो reject इसका सही answer यहाँ पर होगा question number next देखते हैं juxtaposition, juxtaposition का मतलब होता है pass pass लखना किसी चीज को और जब आप pass पास नहीं रखते हैं किसी चीज को तो वो दोनों चीजे separate हो जाती हैं है दूरी ठीक है और जख्टा position मतलब pass pass रखना तो जख्टा position actually इसका सही होगा इसका जो सही answer होगा वोगा separation जख्टा position मतलब pass pass रखना separation मतलब दूर दूर करना तो उस logic के हिसाब से देखा जाए तो separation यहाँ पर काफी close है और SSE exams में और दूसरे सभी competitive exams में इस तरह के options एक question के आपको देखने को मिलेंगे जिसमें दो option काफी close होंगे ठीक है तो एक होता है more correct एक होता है correct और एक होता है most correct तो most correct जो option है उसको आपको choose करना है तो separation यहाँ पर most correct option होगा जख्टा position next हम देखते हैं bold वर्ड है वो है timid इसका जो noun form होता है वो होता है timidity यह adjective है timid ठीक है यह हो जाएगा इसका sunonim beautiful मतलब सुंदर, wealthy मतलब काफी धन संपन तो इस तरीके से bold का जो एंटोनिम होगा वो होगा timid timid के लिए एक word और है chicken hearted भी इसको मोलते है chicken hearted है है, हैसन, हैसन देखिए आपने एक word सुना होगा haste जैसे इसमें एक proverb भी है, haste makes waste मतलब जल्दबाजी जो होती है वो शैतान का काम होता है, जल्दबाजी हमें नहीं करनी चाहिए, तो haste से ही ये बना है, हैसन हैसन मतलब जल्दी करना और slow मतलब उसको धीमा करना तो slow इसका एंटोनिम होगा instruct का मतलब कैसी को instructions देना, obstruct का मतलब रोकना ठीक है, obstruct का मतलब रोकना होता है ये भी काफी close है, लेकिन slow इसका सही होगा obstruct का मतलब बाधा डालना होता है ठीक है तो next देखते हैं, ये idioms का पाथ है, after much contemplation, the two rivals decided to bury the hatchet and work in unison contemplation का मतलब है, सोच बिचार ठीक है, तो काफी सोच बिचार के बाद, वो जो दौनोर पतिद्वन्दी थे दौनोर बिरोधी थे, उन्होंने decide किया कि वो अब bury the hatchet कर देंगे, bury the hatchet का मतलब क्या है देखें, यहाँ पर थोड़ा सा मैं डिटेल में आपको बताता हूँ, यह जो word है इस word को हम bury या bury या बूरी या इस तरह से नहीं पढ़ेंगे, bury इसको हम बोलते हैं, और इसका मतलब होता है किसी चीज को दफना ना, और hatchet, hatchet actually जैसे कुलहारी टाइप होती है एक लड़ने का एक हतियार होता है तो जो राइबल्स जो है, वो अपने अपनी hatchet को bury कर देते हैं, दफना देते है मतलब आपने जो औजार है उनको दफना देते है, इसका मतलब क्या है कि उनोंने, उनमें agreement हो गया उनमें सुलह हो गई है उनमें patch up हो गया है और वो अब साथ में काम करेंगी अब उनके बीच में कोई लड़ाई जगड़ा नहीं रहेगा तो इसके लिए जो सही इसका जो explanation है, वो है, get reconciled reconciliation मतलब होता है सहमती या समझोता हो जाना या सुलह हो जाना तो आपको ये options भी देखने पड़ेंगे क्योंकि SSC exam में जो options होते हैं तो examiner क्या करता है कि इन options को अलग तरीके से आपके सामने present करता है वो exact हो सकता है, ये ज़रूरी नहीं है कि वो reconcile word ही दे वो make piece दे सकता है या इस तरह का कुछ equivalent word आपको बना के दे सकता है तो ये आपको practice से आएगा ये आपको देखना पड़ेगा तो यहाँ पर सही answer होगा आपका get reconciled और SSC के exam सों या banking के exam सों understanding बहुत जरूरी है क्योंकि English language एक subject ना होकर एक language है और इसकी understanding जरूरी है context आपको देखना होता है context के according आपको answer वहाँ पर निकालना होता है तो इसने ज़्यादा आप reading करें चाहे हिंदू की करें या किसी भी newspaper गी करें या किसी magazine की करें लेकिन regular reading बहुत ज़्यादा जरूरी है अपने मतलब के लिए अपने स्वार्थ के लिए किसी से मिलना या किसी से कुछ कहना ठीक है परसनल एंड टू सर्व अब देखिए इसमें इसमें जो answer होगा आपका वो यह होगा परसनल एंड टू सर्व एंड का मतलब होता है परसनल गोल या कोई भी काम ठीक है तो अलग तरीके से इसमें दिया है इसका जो answer है या अलग तरीके से दिया है NX to grind का मतलब जैसे यहाँ पर selfish interest भी दे सकते हैं या इसके जो options मिलेंगे वो अलग तरीके से आपको दिये जा सकते हैं अलग अलग पीपर्स में, अलग अलग तरीके से आपको दिये जा सकते हैं तो यह आपको comprehensive तरीके से टैक्टिस की करनी होगी अब यहाँ पर दिया है personal and to serve तो fourth इसका सही answer यहाँ पर होगा अपने स्वार्थ की पूर्थी के लिए किसी से कुछ कहना या करना ठीक है personal and to serve चलिए next देखते हैं आप burning problem आप burning problem का मतलब यह होता है कि एक जुलंत मुद्दा एक ऐसा मुद्दा जिसका solution जल्दी से जल्दी निकलना चाहिए जिसके बारे मैं काफी लोग discuss कर रहे हैं और जिसका solution मतलब यह problem ऐसी है कि वो urgent है अर्जेंट उसका solution होना चाहिए एन अर्जेंट इंपोर्टेंट प्रॉब्लम एन अर्जेंट इंपोर्टेंट प्रॉब्लम तो ए इसका सही answer आपका होगा ठीक है देखें यह भी idiom है एक sentence में इसको बताया गया है आपको कभी कभी separately भी दे सकते हैं इसको independently यह जो idiom है और एक sentence में insert करके भी आपको दे सकते हैं तो my colleague made his mark ठीक है as a lawyer at an early age तो यह तो simple है ज्यादा कठें नहीं है मतलब मेरे colleague ने मेरे सहकर्मी ने अपना एक इस्थान बनाया अपना एक नाम बनाया एक बकील के रूप में बहुत ही कामेज में तो made his mark का मतलब होता है distinguished himself अपनी एक पहचान बनाया या अपना एक नाम बनाया उसने made his mark ठीक है इसको हम colleague या colleague नहीं पढ़ते हैं इसको हम colleague पढ़ते हैं ठीक है यह जो word है सह कर्मी जो आपके साथ काम करता है तो यह ध्यान रखिए चलिए next question देखते हैं I am all ears to listen to your stories of chevalry actually chevalry क्या होता है chevalry के देखिए दो मतलब होते है chevalry का मतलब actually medieval age में जो घुडों पर सवार होके जो सैनेक होते थे जो लोगों की रख्षा करते थे ठीक है उसके लिए यह word आता है chevalry लेकिन chevalry का मतलब है chevalry एक ऐसी quality के लिए बूला जाता है जिसमें बहादुरी भी आती है kindness भी आती है politeness भी आती है औरतों का सम्मान करना भी आता है ठीक है chevalry का जो synonym है ठीक है तो chevalry का मैंने आपको जो explanation दिया वही इसका सही explanation है और दो meaning मैंने यहाँ पर नीचे इसमें explain किये हैं तो इनको भी आप आराम से पढ़ सकते हैं और galantry का मतलब है बहादुरी और galantry का मतलब और और तों के लिए मतलब पुरुशों का औरतों की तरफ जो सम्मान होता है एक अच्छा behavior होता है उसको भी हम shivalry बूलते हैं और बहादुरी के लिए भी यह word आता है काफी अच्छा यह word है और यहाँ पर इसका सही answer क्या होगा all ears का मतलब होता है एकदम एकदम keen होना एकदम interested होना किसी चीश को ध्यान से सुनना क्योंकि ears का जो संबंध है वो कानों से है ठीक है कानों से हम सुनते हैं तो attentive होके किसी चीश को सुनना या सुनने के लिए तयार होना या सुनने में interested होना यह सारे meaning होते हैं all ears के और देखिए, दो close word दिये हैं, eager and curious, curious का मतलब होता है, जो कोई भी hidden secret है, या कोई भी चीज ऐसी है, जिसको जो hidden है, या complicated, उसको जानना चाता है कोई व्यक्ति, जैसे बच्चे काफी curious होते हैं, ठीक है, eager का मतलब, eager थोड़ा सा, curious थोड़ा सा strong word है, eager का मतलब होता है, attentive, या keen या interested, तो एक व्यक्ति बैठा है, उसको कोई story सुनाना चाह रहा है, तो वो व्यक्ति कैसा होना चाहिए, जो स्टोरी सुनना चाहता है, वो eager होना चाहिए, वो attentive होना चाहिए, वो interested होना चाहिए, वो keen होना चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पर जो सही word होगा, वो होगा eager, curious एक यहां पर आपका सही आंसर होगा, ठीक है, तो आप देख सकते हैं किस तरीके से close word आते हैं, suspicious का मतला होता है, शंकालू, जिसको किसी चीज में doubt है, doubtful, और इसका एक सनोनिम है, वो सनोनिम है skeptical, ठीक है, इसको आप skeptical भी बोल सकते हैं, चलिए, next word देखते हैं, यहां पर मैंने eager, curious and inquisitive, इन तीनों का मीनिंग दिया है, और inquisitive वड़ा सा strong word होता है, जैसे किसी की जासुसी करना, कोई चीज जानने के लिए किसी की जासुसी करना, तो inquisitive का मतलब हो जाएगा, intelligent, curiosity, ठीक है, curious का मतलब किसी भी चीज को जानना कि चीज है, कैसे काम करती है, यह चीज कहां पर hidden है, या कोई secret है, उसके वारे में जानना, curious वो होता है, eager का मतलब होता है, keen and interested, तीनों में एक shade है, एक अलग-लग shade of meaning है, और तीनों का अलग-लग difference है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर इसको explain किया है, चलिए next question हम करते हैं, पैरा जंबल के यह questions हैं, और 1 and 6, ठीक है, 1 and 6 की position सेम रहेगी, PQRS की position को आपको change करना है, तो इसमें यह sentence हो जाएगा, housing facilities, housing facilities चुकि एक subject है, और plural subject है क्योंकि इसमें S लगा हुआ है, तो इसके बाद जो verb आईगी, उसमें S नहीं होगा, plural verb होगी, ठीक है, subject तो ही, इसके बाद verb आईगी, तो verb आईगी है, यहाँ पर है, struggle, housing facilities, struggle, housing facilities जो होती है, वो struggle करती है, किस चीज के लिए, to keep up, maintain करने के लिए, किसी चीज को maintain करने के लिए, देखिए, इसमें आपका पूरा logic इसमें आपका check होता है, और यह चीज भी आपको understanding से आईगी, कि किस word के साथ कौन सा word follow होगा, जैसे ज़िए मै बता रहा हूँ आपको, कि housing facilities एक subject है, तो इसके बाद वर्ब आएगी, वर्ब कैसी आएगी, plural आएगी, plural वर्ब struggle है, struggle के बाद हम with बोलेंगे, struggle के बाद यहाँ पर हम to बोलेंगे, struggle किस लिए कर रहा है, housing facilities, struggle, housing facilities, struggle करती है, किस लिए, to keep up, keep up का मतला होता है, maintain, यानि S और P इसमें initial pair होगा, S और P, ठीक है, तो इसमें answer यही होगा, इसको पूरा पढ़ लेते हैं, housing facilities, struggle to keep up, keep up के बाद विद ही आ सकता है, यानि यहाँ पर third position पर QE आ सकता है, और fourth position पर influx ही आ सकता है, तो S, P, QR ही इसका सही आंसर होगा, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, housing facilities, struggle to keep up with the increasing influx of population, मतलब housing, जो मकान बनते हैं, definitely वो struggle कर रहा है, क्योंकि population बढ़ती जा रही है, उसका influx बढ़ता जा रहा है, और मकान जो है, वो कम हैं लोगों के रहने के लिए, तो housing facility struggle कर रही है, किसलिए, housing facility struggle to keep up with the increasing influx of population, मतलब housing facility जो है, वो increasing demand है, जो influx है population का, उसके साथ न नहीं चल पा रही है, ठीक है, मतलब लोग जादा है, लेकिन मकान कम है, ये इसका मतलब है, तो इसलिए housing facility struggle कर रही है, influx के साथ एक momentum बनाने में, वो momentum नहीं बन पा रहा है, तो ये sentence का मतलब है, और किस तरीके से आपको जोड़ा, जोड़के मैंने बताया, आपको अच्छ बजना है चीज़ों को कैसे sentence बनता है, कैसे sentence जुड़ता है, किसके साथ कौन सब वर्ड आएगा, reading बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अब देखिए, इसको भी मैं करके बताऊँगा, same logic से, I would urge you, मैं आपसे urge करता हूँ, ठीक है, मैं आपसे बिंती करता हूँ, किस चीज के sympathetic view, sympathetic view किस चीज का है, of this matter, यहां पर जो sequence बनेगा, वो बनेगा, RQS, RQS किस में है, RQS third में है, तो answer हो जाएगा C, ठीक है, आपको केबल दो लेटर को अच्छे तरीके से मिलाना है, दो लेटर आपको अच्छे तरीके से मिलाना है, दो लेटर मिलाने के बाद भी समझ में के नहीं आ रहा है आपको, तो फिर तीसरा लेटर को मिलाकर देखना है, कि एक sequence सही बन रहा है कि नहीं, और अगर बन रहा है, तो वहाँ पर वही फिर आपका answer होगा, तो इसमें काफी scoring यह होता है, और exams में मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि इसको आप सबसे बाद में करे क्योंकि कभी-कभी यह time consuming हो सकता है, I would urge you to take a very sympathetic view of this matter and take no further action, मतलब मैं आपसे request करूँगा कि इस matter के बारे में एक sympathetic view आप लें, मतलब इसमें कोई strict action आप नहीं लें, क्योंकि यह हो सकता एक sensitive issue हो, और उसके बारे में कोई further action आप नहीं लें, एक वक्ती दूसरे वक्ती से बो क्या होता है, accumulation का मतलब एकच्टा करना होता है, और यहाँ पर आप देख सकते है, accumulation, accumulation किस चीज का accumulation, accumulation of wealth, ठीक है, accumulation of wealth, यहाँ पर accumulation लेखाया है, तो इसके बाद यहीं लोजिक लगाएं, तो किसके accumulation की बात कर रहे हैं, किस चीज को एकच्टा करने की हम बात कर रहे हैं, wealth को कच्चा करने की बात कर रहे हैं accumulation of wealth ठीक है ये पूरा एक subject हो गया पूरा subject हो गया तो इसके बाद वरब आ जाएगी accumulation of wealth is not यह हो जाएगा is not the soul the soul aim of human life जै आपका sequence बन गया यहां पर हो जाएगा S Q R P S Q R P इसमें आपका आंसर होगा S Q R P accumulation of wealth is not the soul aim of human life soul का मतलब होता है only अकेला ठीक है solely एडवर्ब है इसका मतलब भी अकेला या only होता है soul का मतलब आत्मा भी होती है soul का मतलब एक पैर के नीचे जो होता है ना जो सूस में हम पैनते हैं सूस का जो बेस होता है उसको भी हम सूल बोलते है शूल प्रपैर्टर स्विप आपने सुना होगा soul का मतलब वर्ब की तरह भी यूज़ होता है जिसका मतलब होता है pull by ears तो तो soul के काफी मीनिंग है soul का मतलब अकेला only यह होता है ठीक है next हम देखते है a large a large के बाद आपके आज आ सकता है a large a large number आ सकता है a large number of sandalwood यानि यह हो गया first large number of sandalwood sandalwood मतलब चंदन चंदर का क्या होता है पीर होता है तो यह हो गया trees यानि QNS पहले किसमें आ रहे हैं QNS पहले केबल D में आ रहे हैं या यह आगया आपका answer sandalwood trees have been felled by a notorious gangster एक खतरना गेंगिस्टर के द्वारा sandalwood के काफी सारे पेड़ों को गिराया गया है fell का मतलब होता है गिराना fall का मतलब होता है गिरना fell का मतलब होता है गिरना यह कॉजटिव वर्भ है fell F-E-L-L-E-D fell fell का मतलब गिराना fall का मतलब अपने आप गिरना तो इस चीज को आप ध्यान दखें यह बहुत ही important है question number 15 देखते है Mr. Hawkins Mr. Hawkins के बारे मैं बात हो रही है तो Mr. Hawkins can write Mr. Hawkins पहले यह लगा देते हैं इसमें Mr. Hawkins who teaches who teaches at the University of Cambridge ठीक है यह तो Hawkins की definition हो गई Mr. Hawkins who teaches at the University of Cambridge can write can write on his computer using a check sensor तो यह sequence बन गया आपका सही ठीक है तो इसमें आपका अंसर क्या हो जाएगा SQ SQ सबसे पहले किसमें है SQ है second में second आपका अंसर हो जाएगा Mr. Hawkins who teaches at the University of Cambridge can write on his computer using a check check sensor पैरा जंबल में क्या होता है पैरा जंबल में एक एक complex sentence होता है उस sentence को break किया जाता है एक होता है compound sentence एक होता है complex sentence ठीक है तो complex sentence में क्या होता है clauses होते है अलग अलग तरीके के clauses होते है उनको mix करके पैरा जंबल बनाया जाता है तो यदि आप clauses की study करें complex sentences होते हैं तो पेरा जंबल को समझना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा लेकिन इसका एक आसान तरीका है reading करना reading से आपके अंदर एक sense create हो जाएगा कि इस sentence में क्या सबसे पहले आएगा क्या बाद में आएगा और क्या इसका sequence होना चाहिए तो reading मैं बार बार आपसे बोला हूँ कि reading आप जरूर करें देखे ये हैं voice के sentences we must reduce pollution in big cities voice change करना है यहाँ पर आपको we must यह हो गया subject यह हो गया verb we must reduce हमें reduce करना चाहिए क्या चीज़ reduce करना चाहिए हमें pollution pollution हो गया object यह हो गया propositional phrase यह extra है object यह है तो यहां से sentence start हो जाएगा must का must भी हो जाएगा और यह sentence pollution शुरूम आ जाएगा must का must भी हो जाएगा reduce का reduced हो जाएगा third form तो यह structure किसमें दिया है must be के विल इसमें दिया है इसमें दिया है, आंसर क्या हो जाएगा, यह बहुत सरल होते हैं, यदि एक बार आपने इनको समझ लिया, तो बहुत यह सरल होते हैं, और within seconds इसका आंसर आप निकाल सकते हैं, the invigilator was reading out the instruction, यह present continuous tense है, और present continuous tense के जब voice आप change करते हैं, तो उसमें being जरूर आता है, इसमें being जरूर आता है, being केवल first sentence में इसमें दिया है, बाकी sentence में being इसमें नहीं दिया, तो आंसर हो जाएगा first, यह तो आप within seconds कर सकते हैं, बहुत सरल होते हैं, ठीक है, the invigilator was reading, invigilator जो था, वो read कर रहा था, क्या चीज़ रीट कर रहा था, instructions, ठीक है, अब instructions plural है, तो इसलि being आएगा, third form इसको हम read out पढ़ेंगे यहाँ पर, being के साथ यह third form होती है, तो इसको read out ना पढ़ते हुए, इसको हम read out पढ़ेंगे, first answer होगा, इस sentence में आपका first answer होगा, next देखते हैं, you need to clean your shoes properly, यह थोड़ा सा tricky है, subject है इसमें you, need है इसमें verb, और यह पूरा है इसमें object, यह यह two phrase है, यह इसका object है, यह हो गया subject, यह हो गया verb, यह हो गया object, तो यह sentence कैसे बनेगा, you need का passive क्या होगा, you need का passive होगा, you are needed, ठीक है, you need, यह हो गया subject, यह हो गया verb, और इसका passive बना दो, you need का पैसे हो जाएगा, you are needed, और इसके बाद यह वाला पूरा रग दो इसके सामने, तो यू आर नीडेड हो गया यहां पर यह नीडेड हो गया और यह वाला पॉर्शन पूरा रख दिया जैसा का तैसा यू आर डीडेड टू क्लीन यू सूस पॉपर ली डी इसका आंसर आपका होगा ठीक है इसके दो पैसे बन सकते हैं तो यह है इंडारेक्ट ऑब्जेक्ट यह है डारेक्ट ऑब्जेक्ट ठीक है तो competitive exam में जो indirect subject से जो sentence आपका बनेगा वो सही माना जाएगा यानि us से बनेगा us का हो जाएगा we तो यह हो जाएगा we are taught English by him d इसमें आपका सही आंसर माना जाएगा इसमें English चे भी देखिए बनाया है यहाँ पर English is taught to us by him तो यह है इसमें correct और यह है most correct तो मैंने भी आपको क्या बताया था एक होता है correct एक होता है most correct ठीक है एक होता है सही एक होता है पूरी तरीके से सही logically grammatically हर तरीके से सही तो इसमें यह भी सही है third लेकिन आपको जो answer लगाना है वो है fourth लगाना है जो indirect object से जो बनेगा वो सही माना जाता है my mother has cooked dinner for me my mother इसमें हो गया subject has cooked मेरी मदर ने बनाया है क्या बनाया है dinner यह हो गया object ठीक है dinner से sentence बनेगा has का has been हो जाएगा जिसमें dinner सुरू में आया है और जिसमें has been लगा है वो आपका answer हो जाएगा dinner सुरू में आया है यह has been लगाए यह third form लगी है तो answer क्या हो जाएगा D हो जाएगा तो इस तरीके से इन sentences को करना होता है यह 10-9 के real questions है 2016 के real questions है इनको आप जरूर देखें और definitely इनसे काफी help मिलेगी इसमें सभी तरह के questions आएंगे देखें प्रीबेसर कोश्चन जब आप करते हैं तो इससे कई benefits होते है एक तो आपको real questions का exposure आपको मिलता है इसके लाबा mixed questions जब आप करते है तो इससे confidence आपका पड़ता है इसमे सभी तरीके के questions में आपको solve कर बाऊंगा अभी अगला जो part होगा इसका उसमें RC, close test और fillers इस तरह के जो parts है वो भी इसमें आएंगे तो इन video classes को आप बार बार देखी और इस सारे concepts, सारे fundamentals आपको अच्छे तरीके से clear हो जाएंगे इस video class में इतना ही अब मैं आपसे